क्वेश्चन है add following the amounts converting to पैसा, पैसे के अंदर कन्वर्ट करना है। देखिए पहला है फोर्टी नाइन रुपीज़ और पचहत्तर सेवेंटी फाइव पैसा, क्या है बेटा forty nine point seventy five. Next उसने दिया है नाइन रुपीज़ एंड सिक्सटी फाइव, ये दिया हुआ है। अब आपको किसमें कन्वर्ट करना है, पैसे के अंदर कन्वर्ट करना है। तो पैसे में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, जो हमारा पहली डिजिट है उसको देखिए, पहला पहला लें उसको, इस पहले इस डिजिट को पैसे में चेंज करेंगे, फिर इस डिजिट को पैसे में चेंज करेंगे और फिर ऐड कर देंगे। देखिए पहले forty nine, forty nine rupees है, आर है, इसको अपने किस में किया, पैसे में कन्वर्ट किया, तो कितना हो गया forty nine thousand, sorry forty nine four hundred, sorry four thousand and nine hundred पैसा। ओके, फिर आपने सेवेंटी फाइव पैसा है तो सेवेंटी फाइव पैसा सीधा लिख दिया आपने। नेक्स्ट क्या है, nine rupees, nine into hundred, nine hundred हो गया। नेक्स्ट कितना भैया, सिक्सटी फाइव पैसा, तो सिक्सटी फाइव लिख दिया। अब इसको ऐड कर दो, ये सारे पैसे में कन्वर्ट हो चुके हैं। तो पहला क्या हो गया, फाइव जीरो थ्री सेवन और सिक्स थर्टीन और एक फोर्टीन। नेक्स्ट हो गया नाइन और देखिए एक कैरी चला गया, nine nine eighteen, eighteen plus carry का था नाइनटीन और वन आ गया, फोर प्लस वन फाइव, यानी फाइव था नाइन फोर पैसा आंसर। कैसे करना है आपको क्वेश्चन, आपको पहले इस रुपीस को बदला आपने किसमें, पैसे में, प्लस सिक्सटी फाइव, फिर आपने नाइन रुपीज है इसको कन्वर्ट कर दिया नाइन, और फिर ये टोटल ये हो गया फाइव नाइन फोर जीरो। आपको कॉपी के अंदर इसी प्रकार से करना है स्टूडेंट्स। क्या करना है आपको, देखिए नेक्स्ट रुपीस को सिक्सटी फोर रुपीस, देखिए सिक्सटी फोर आर है, इसको चेंज टू पैसा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, सिक्सटी फोर पैसा हो गया, thousand, six thousand and four hundred पैसा हो गया। नेक्स्ट है सिक्स पैसा, तो इस लाइन में लिखेंगे इसके नीचे सिक्स, ये फर्स्ट डिजिट के नीचे। फिर है थर्टी सिक्स रुपीज, तो थर्टी सिक्स इंटू हंड्रेड, तो कितना हो गया thirty six double zero. Next nine पैसा। अब क्या क्या डिजिट आ गई, six four zero zero, six three six zero zero और nine zero nine, nine thousand and fifteen पैसा आंसर। क्लियर स्टूडेंट्स, कोई इसमें प्रॉब्लम? नो प्रॉब्लम। तो देखिए ये दोनों सवाल अच्छे से समझ में आ गए होंगे। कुछ नहीं करना आपको, ये रुपीज है ना, इसको पैसे में चेंज करना है, इस रुपीज को पैसे में चेंज करना है, पैसे का सेम टू सेम राइट करना है और ऐड करना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, नेक्स्ट कुछ भी नहीं है, पैसे को पैसे में काउंट, एट और प्लस फाइव थर्टीन, सिक्स और सेवन थर्टीन प्लस फोर्टीन, ओके कितना हो गया ट्वेल्व, और इधर से एक कैरी गया था थर्टीन, एट नाइन, टोटल करना है बस, सभी डिजिट में टोटल करना है। अब देखिए इसमें देख लीजिए फोर्टीन टेन इलेवन कैरी हो गया, फिफ्टीन सिक्सटीन और नाइन टेन सिक्स, ओके। तो ये सभी क्वेश्चन आप खुद करेंगे, कुछ नहीं करना है, ऐड करना है और पॉइंट के नीचे पॉइंट रखना। पॉइंट के बाद टू डिजिट ही रखनी है, पॉइंट के बाद टू पैसे में टू डिजिट ही होती है स्टूडेंट्स। तो ये सारे क्वेश्चंस आप करके आप सेंड करो कॉपी।